जे तो सक्षी में कान हाई है यह सुद्वावी और नन्द भाया भी साथ में आया है क्या पर वो दूनों तो कहीं दिखना रहे ना कच्छों तो गड़ पड़े जे तो मेरे ही खर आ रहे हुए सच्ची में है ना कहीं मैं कलपना तो ना कर रही जे तो कान ही है भले ही चोरी चुपके आयो है पर है तो कान है और मैं क्या कर रही है ना ना मुझे इसको भीतर आने दिना चाहिए जे दवार खुल क्यों ना रही हो यदि में इसके सामने पड़ गी तो मुझे पत्तों कैसे चलेगो कि जे चुप चुपके क्यों आयो है जे चुपके क्यों आयो है जेसे ही जे घर के देरी के भीतर पाओ रख तो इसकी प्रवेश करने से ही पूरा घर जगमगा जातों तो जेना देना पीतर को वे है तो ना इसमें कच्चु तो है ही ना पाहा क्या खूज रहे है मैजे जानकी नहीं तो की थी माखड में आके रखू है और याद को गड़ों में कुछ नहीं है मैंने कब कही इससे मैं तो बस सोच रही थी तो क्या मैं बूल बूल के सोच रही थी लगतो है अब पूप के पेटी बापिस जान पड़ेगो माखण तो उपर टंगो है पर यदि कानाने देख भी लियो तो इतनी उपर तक जिब पहुच के सपाएगो कर दो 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 पसब सीग्रही मटकी का ढकन गिर जाए ताकि इसके धुनी काना को फिर से यहां कीच के लिए आए ही नाला तनिक रूपा करो कैसे भी ढकन गिरा दो ना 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 काना बिना माखन का मतीजाँ कच्छू तो धनी आई थी यहां से मिल गो इतना सारा माखन अब आएगो आनन्द कर दो दो आएगो आनन्द कर दो कर दो तो क्या छे किवन मेरी इच्छाए पूरी करने आयो है है क्रिष्णा पुर्वी मनो हर क्रिष्णा दो पारा दो बिंदा एदा मोदरा फिर बहुत प्यार से माकन खिलाती है क्रिष्णा पुर्वी मनो खिलाता है हुआ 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 है हुआ हुआ है आज तो लल्ला के भाग का भी आपको ही खाना पड़ेगो जे इत्ती सीगर सोगो आप खाओ जी मुझे भसा के बड़े आनन से सूरू है पर उसे क्या पतो के जे भोजन कित्ता स्वादिस्ट है जिसी कल्पना भी ना की थी आज वो होग आज कानहा मेरे घर पे माखन खा रहे हुए पर जी तो चोरी करने आयो है यह आपे हाँ जे बात सही है कि माखन की मटकी उतारके मैंने ही नीचे रखी थी पर इसने भी तो बिना पूचे सारा माखन चट कर लियो जी तो चोरी ही हुई ना भाबी को पता चलगो तो उन्हें अच्छा ना लगीगो कानहा के साथ साथ मुझे भी दाट पड़ जाएगी क्या करूँ तो ही बता कानहा क्या होगा इससे अभास हो गया कि जे चोरी कर रहे हुए तू कोन है वहां क्यों छुपके बैठो है पूलना तेरे नाम क्या है और तूने पेरा जैसा मून खुट क्यों पैनो है जानकी ने तुझे पेरे पेतनों बठाई वह या अब हस क्यों रहे हो है मेरे चुबली तो ना कर रहेगो सुन जानकी को खच्छु मती बोलियो वो ना बहुत बड़ी चापलूस है चापलूस? वो सीदे जाके मैया को बता देगी अब मैया मेरा घर से बार्ण करना बन करवा देगी तु मुस्करारो है ना सब सुनाई देरो है मुझे यदि मुझे तु फसानी के लिए सोच रहो है तु मती फसाई हो मेरे चुबली मती करो अरे हाँ मती में अभी बहुत माखण है हम दोनों बाट लेगे मुझे मित्रता करोगे च्याओ गो बाखण खाए बीना काँ चले गियो चानकी वो मैं ना मेरा प्रती बिम्ब है और जो पहले दिख रहो था वो तेरा प्रती बिम्ब था प्रती बिम्ब प्रती बिम्ब अर्था तेरी छाया ना ऐसा दिखते हूं प्राम चोड़ी कड़ते हूए तो तू एसोई दिखते हूए गाना मैंने रंगी हातों पकड़ ली हूए तछे आप सोच मैं याँ क्या दस्सा करेंगी तेरी कोई आवा सकता ना है मुझे पतो है आपका पेट भार कावन है ना बलकि मुझे तो जह भी लग रहो है कि आजकल सच्ची मैं मैं आप पे बिल्कुल ध्यान ना दे पा रही है आप इसी अब ना मती बोल रहा ना जाने किते दिनों से मैं आपको ठीक से भोजन ना दे रही है इसलिए तो आज आप दो जन का भोजन अकेले ही खा गए एसी कोई बात ना है या सोता ना मैं सब समझती हूँ ना तो मैं अच्छी महिया बन पाई यह सुधा कैसी बात कर रही हो तुम हरे तुम तो बहुत अच्छी महिया हो और साथ ही संसार की सब से अच्छी पत्नी भी भोजन तो ऐसा बनाती हो जैसे मा अन्नपोर्ण का आशिरवाद हो तुम पर इसलिए तो इतना भोजन खा सको में और तुम्हें लगो कि इतनी अधीक मात्रा में भोजन करना मेरे लिए दंड बन जाए जबके सच्ची बात तो यह है कि मुझे बहुत आनंदा है भोजन बड़ा स्वादेश्ट था सच्ची और नहीं तो क्या तो पहले क्यों ना बतायो कि भोजन अच्छा बनो है और हाँ लल्ला को भी बता देना कि मैं आपका ध्यान बहुत अच्छे से रखती हूँ हाँ नहीं तो हाँ लल्ला हुट जाए फिर बता दूँगो हाँ जी अज भरी दोपहरी में इत्ती कहरी नीम सोगो जे इत्ती से खटपड भी न हो रही एलकर आयो यह सुधा ठक गए होगा तो सो गए हो वैसे इत्ता स्वादिश भोजन करने के पस्चात तो मुझे भी नीन आ रही मैं या को बता दूँगे जानकी बता दूँगी हाथ पकड़के सीधा उंके पास लेके जाऊंगी और बोलूंगी कि तूने चोड़ी से माखन खायो है ऐसा गरोगी मेरी साथ प्रभू हमें इसी समय यहां से नौदो ग्यारा हो जाना चाहिए रुक कहे तो बहुत बुरा फस जाएंगे दोनों हाथ आंगू तब तो हाथ पकड़के ले जाओगी महिया के पास स्रीक्रशना गोहिंदा का गाथ स्रीक्रशना स्रीक्रशना चोरी करते कानहा पकड़ा कुई चकित गोपी कैसा ये विकार स्पर्श की आजियों भूली स्वयं को हो रही दिव्य से काकार हो रही दिव्य से काकार पता अज क्या हुओ जानकी तु ठीक तो है ना जिब वहां क्या देख रही है कौन है वहां जानकी जानकी तु ठीक तो है ना जानकी झाल झाल जानकी झाल झाल झाल